अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ बहुत ही सिंपल मेथड से बिल्कुल restaurant style soft and juicy chicken tikka बनाने की रेसिपी। बहुत ही ज़बरदस्त टिक्का के पीसेस बनकर रेडी होंगे, आपको यकीन नहीं होगा कि आपने ख़ुद बना लिए हैं। बहुत टेस्टी बनते हैं। तो चलिए देख लेते हैं इसको हम कैसे बनाएंगे। चिकन टिक्का बनाने के लिए आधा किलोग्राम हम boneless chicken लेंगे, थाइस के पीस लेंगे क्योंकि जो थाइस के पीसेस होते हैं बहुत Soft और मॉइस्ट होते हैं, तो जो टिक्का होता है वो बहुत Soft और जूसी सा बनकर तैयार होता है। लेकिन अगर आपको थाइस के पीस नहीं मिल रहे तो फिर आप ब्रेस्ट के पीसेस भी यूज़ कर सकते हैं। अब इसमें नमक डाल देंगे एक टीस्पून या फिर टेस्ट के हिसाब से एक टीस्पून काली मिर्च का पाउडर डाल देंगे और एक टीस्पून सफ़ेद दखनी मिर्च डाल देंगे। सफ़ेद दखनी मिर्च काली मिर्च की ही तरह होती है, लेकिन अगर आपके पास नहीं है तो फिर आप काली मिर्च की क्वांटिटी को बढ़ा सकते हैं। अब इसमें एक टीस्पून भुने हुए ज़ीरे का पाउडर डालेंगे और एक चौथाई टीस्पून डाल देंगे इसमें छोटी इलायची का पाउडर और एक टेबल स्पून अदरक और लहसुन का पेस्ट डालेंगे। अब इसमें स्पाइसीनेस लाने के लिए हम डालेंगे हरी मिर्च का पेस्ट। तो पाँच से छः हरी मिर्चों का पेस्ट है, आप टेस्ट के हिसाब से हरी मिर्च का पेस्ट इसमें डाल सकते हैं जितना तीखा आप पसंद करते हैं। और आधा टीस्पून इसमें कच्चे पपीते का पेस्ट डालेंगे, हरे छिलके के साथ उसको पीसिएगा। लेकिन अगर आपके पास कच्चे पपीते का पेस्ट नहीं है तो इसके बगैर भी आप इसको बना सकते हैं क्योंकि ये थाइस के पीसेस हैं, आसानी से गल जाते हैं। लेकिन जो होटल्स होते हैं ना वो लोग थोड़ा सा इसमें कच्चा पपीता भी डालते हैं जिससे कि और भी ज़्यादा जूसी और Soft हो जाता है। अब ये आधा कप मैंने दही लिया था जिसको मैंने पंद्रह बीस मिनट के लिए छन्नी के ऊपर रख दिया था, जिससे कि इसके अंदर जो भी एक्स्ट्रा पानी था वो निकल गया, यानी कि हमें इसमें hung curd का इस्तेमाल करना है। छन्नी पर रखने के बाद ये तकरीबन वन थर्ड कप के करीब बचा है। अब इसमें दो टेबल स्पून डाल देंगे mayonnaise और इसी के साथ इसमें आधा कप डाल देंगे fresh cream या फिर आप दूध के ऊपर जो मलाई होती है ना उसका भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अच्छी तरह से इन सभी Ingredients को मिलाकर कम से कम दो घंटे के लिए इसको मैरिनेशन के लिए रख देंगे। ये जितना अच्छा मैरिनेट होता है उतना ही अच्छा इसमें टेस्ट आता है। तो आप चाहें तो ज़्यादा टाइम के लिए भी मैरिनेट कर सकते हैं। ज़्यादा टाइम के लिए रखना चाहते हैं तो फिर फ्रिज में रख दीजिएगा, बाहर मत छोड़िएगा। तो इसको हम इस तरह से कवर कर देते हैं, किसी भी चीज़ से आप ढक दीजिएगा और डेढ़ से दो घंटे के लिए इसको मैरिनेट कर लीजिएगा। तो यहाँ पर हमारा जो चिकन है ना ये अच्छी तरह से मैरिनेट हो चुका है। अब हम इसमें एक टेबल स्पून के करीब corn flour या फिर अरारोट डाल देंगे। इससे क्या होगा, ये जितने भी हमने मसाले डाले हैं ना वो अच्छी तरह से चिकन में कोट हो जाएंगे। चलिए अब चिकन टिक्का के पीसेस को पका लेते हैं। तो एक पैन में एक टीस्पून तेल गरम करेंगे और एक टीस्पून के करीब butter गरम करेंगे। इस तरह से butter को स्प्रेड कर देंगे और butter के कम्प्लीटली मेल्ट होने से पहले इसमें चिकन के पीसेस अरेंज कर देंगे, वरना butter जल सकता है। और अभी इसको टच नहीं करेंगे, तीन चार मिनट के बाद इसकी साइड को टर्न करेंगे। गैस की फ्लेम हमें मीडियम रखनी है, तेज़ नहीं रखनी है। और जब सारे पीसेस को हम इस तरह से टर्न कर देंगे तब हम इसको ढककर पकाएंगे। ढकने से चिकन जल्दी गल जाता है। तो एक साइड से लो फ्लेम पर हम इसको पाँच मिनट के लिए पकाएंगे और जब एक साइड से तकरीबन पाँच मिनट हो जाएंगे लो फ्लेम पर इसको पकते हुए, तब हम इसको खोलेंगे, इसकी साइड को टर्न करेंगे और दूसरी साइड से भी हमें इसको ढककर पाँच मिनट के लिए पकाना है।
तो ढककर तकरीबन टोटल 10 मिनट में ये पक जाएगा, क्योंकि हमने इसमें कच्चा पपीता भी इस्तेमाल किया और ये थाइस के पीसेस हैं तो बहुत जल्दी ये गल जाते हैं। लेकिन अगर आपने कच्चा पपीता नहीं लगाया है तो फिर आप 5-7 मिनट ज़्यादा पका लीजिएगा इसको। तो इसकी साइडों को टर्न करके दूसरी साइड से भी हम इसको 5 मिनट के लिए पका लेते हैं। तो यहाँ पर तकरीबन 5 मिनट हो गए हैं। अब हम गैस की फ्लेम को मीडियम टू हाई करके यहाँ पर चिकन के पीसेस को थोड़ा सा ग्रिल कर लेंगे। हम पैन के ऊपर इसको ग्रिल कर लेंगे। थोड़ा सा इसमें इस तरह से कलर आने लगेगा, तब तक हम इसको साइड्स को बदलते हुए फ्राई कर लेंगे। अच्छा सा कलर आ जाने तक इसको फ्राई कर लेना है। तो इस तरह आप देखेंगे एक अच्छा सा कलर आने लगेगा इसमें। तो इस पॉइंट पर आप चाहें तो इसको कोयले से स्मोक दे सकते हैं या फिर डायरेक्टली गैस स्टोव के ऊपर आप इसको ग्रिल कर सकते हैं। दोनों ही ऑप्शंस आपके पास हैं, या फिर अवन में भी आप इसको ग्रिल कर सकते हैं। तो मैं इसको गैस स्टोव के ऊपर ही ग्रिल कर रही हूँ। तो इस तरह से मैंने इसको एक सलाह के ऊपर सभी चिकन के पीसेस को अरेंज कर दिया है। आप चाहें तो ग्रिल नेट का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और इस तरह से हम इसको एक इसमें ग्रिल मार्क्स आने तक इसको ग्रिल कर लेते हैं। और बीच बीच में थोड़ा थोड़ा इसमें बटर लगाते रहेंगे, क्योंकि जब बटर जलता है तो बहुत ही अच्छी सी स्मोकी सी खुशबू आती है और बहुत ही ज़बरदस्त एकदम रेस्टोरेंट स्टाइल आपका टिक्का बनकर तैयार होता है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं बहुत अच्छा सा इसमें कलर आने लगा है, बिल्कुल जैसे ऐसा लग रहा है जैसे हमने चारकोल के ऊपर इसको ग्रिल किया है। और बहुत ही ज़बरदस्त हमारा चिकन टिक्का बनकर तैयार है, एकदम Soft और मॉइस्ट है और बहुत ही जूसी है। तो अब ये सर्व करने के लिए बिल्कुल तैयार है। बहुत ही आसानी से यहाँ पर हमारा चिकन टिक्का बनकर तैयार हो जाता है और टेस्ट इसका बिल्कुल ऐसा है जैसे आपने होटल से इसको मंगवाया है। बहुत ही टेस्टी बनता है और बहुत ही डिलीशियस बनता है। और क्योंकि हमने थाइस के पीसेस यूज़ किए हैं तो ये बहुत ही जूसी भी होता है, एकदम Soft सा होता है और बहुत पसंद आने वाला है आपको।
तो
ट्राई ज़रूर कीजिएगा चिकन टिक्का की इस आसान सी रेसिपी को, और मैं आपको दिखाना चाहूँगी ये कितने Soft और कितने जूसी बनकर तैयार होते हैं। ये देखिए, बहुत ही टेस्टी चिकन टिक्का बनकर तैयार हुआ है। उम्मीद करती हूँ आपको ये रेसिपी पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thanks for watching the video. अल्लाह।